Hello friends, Competition Community के weekly current affairs program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में साइंस एंड टेक्नोलॉजी और Environment से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण current affairs को जो आपकी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। याद रखना फ्रेंड्स, पिछले वीक में हमने 1 मई तक के current affairs को कवर कर लिया था। इसके आगे हम 2 मई से लेके 8 मई तक की current affairs को आज कवर करेंगे और हमेशा की तरह हमारा अप्रोच रहेगा एक कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे, जिसमें कि Environment और साइंस टेक के इसके डायनेमिक यानी current affairs पार्ट के साथ साथ इसके स्टैटिक पार्ट को भी हम कवर करते हैं ताकि आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक बेहतर अप्रोच मिल सके। दूसरी महत्वपूर्ण बात, current affairs के ये जो कंटेंट होते हैं वो हमेशा याद रखना कि किसी भी नेशनल लेवल के एग्जाम, स्टेट लेवल के एग्जाम या रीजनल एग्जाम, सभी एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उतना ही इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट है, क्योंकि हम डायनेमिक के साथ साथ इसके स्टैटिक को भी कवर करते हैं ताकि ज़्यादा अच्छा आपको अप्रोच मिल सके। So let me begin today's topic of today's session of this current affairs, जिसमें कि हम देखेंगे आज पहला और इंपॉर्टेंट वर्ल्ड थैलीसीमिया डे। अब आप सोच रहे होंगे कि एवरी current affairs के सेशन में हम किसी न किसी डिसीज़ के बारे में बात कर लेते हैं, तो याद रखना कि जितने भी इंपॉर्टेंट डिसीज़ होते हैं, जैसे कैंसर हो गया, डायबिटीज़ हो गया, हेपेटाइटिस हो गया, पोलियो हो गया, लाइक, जो है टीबी हो गया, ये सभी डिसीज़ जो होते हैं उनके डे भी इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर्स के पेपर सॉल्व करके देखें तो यही डे अक्सर एग्जाम में आपको पूछे जाते हैं। तो 8 मई जो है वर्ल्ड थैलीसीमिया डे जो है मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है, किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था, इस पॉइंट को देखिए। तो सबसे पहले याद रखना कि 1994 में थैलेसीमिया इंटरनेशनल फेडरेशन के द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया था। बेसिकली क्या है आपका थैलेसीमिया एक जेनेटिक ब्लड डिसऑर्डर है, अनुवांशिक रक्त विकार है, और इसके प्रति जो होता है जागरूकता यानी अवेयरनेस फैलाने के लिए यह डिसीज, यह जो डे है सेलिब्रेट किया जाता है। थैलीसीमिया क्या है, मैंने बताया कि यह क्या है, एक जेनेटिक ब्लड डिसऑर्डर है, जिसमें कि हम देखते हैं कि आपके बॉडी में जिस भी रोगी, कोई भी पेशेंट जिसको थैलीसीमिया हो गया, उसके बॉडी में देखते हैं कि हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता। अब ब्लड का एक इंपॉर्टेंट जो है कंपोनेंट होता है हीमोग्लोबिन, जिसके कारण ब्लड रेड दिखता है। तो देखते हैं उसके रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिक पार्ट को भी देखेंगे। Current affairs का पार्ट आपको समझ में आ गया। 8 मई वर्ष 2022 है ना, हर साल जो है 8 मई को ये मनाया जाता है वर्ल्ड थैलेसीमिया डे। तो याद रखना ये अवेयरनेस किस पार्ट के लिए है। बेसिकली जब भी आपको पता चल जाता है कि गर्भवती माताएं या फिर पिता को पहले से पता चल जाता है कि इसको वो जो है थैलीसीमिया के माइनर्स हैं, या थैलीसीमिया के वो उनमें क्या है, वो वाहक हैं। तो वाहक अगर होते हैं, माता और पिता दोनों वाहक अगर होते हैं, तो एक केस ऐसा बनेगा कि संतानों में भी वो थैलीसीमिया जो है सीधा सीधा वो ट्रांसमिट हो जाएगा, अगले पीढ़ी में चला जाएगा। इसे इस तरह के समझेंगे तो पहले ये समझें कि ये जो थैलीसीमिया जो है बेसिकली आपके आरबीसी में क्या होता है, डब्ल्यू जो हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता। हीमोग्लोबिन की कमी जब भी आपके बॉडी में होती है तो कौन सा डिसीज होता है, आपका एनीमिया डिसीज होता है। खून की कमी से होने वाला रोग एनीमिया है, ठीक है, जिसमें कि हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता। अब ये यहाँ पे थैलीसीमिया को देखिए कि यहाँ पे थैलीसीमिया के केस में अगर आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हीमोग्लोबिन ही नहीं बन पाया तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती है। देखो यहाँ पे इस तरह समझें इसे, जैसे ये ब्लड है, ब्लड के सेल्स हैं, ब्लड के सेल्स के दो पार्ट होते हैं, आपको पता है। पहला होता है प्लाज्मा, ठीक है, प्लाज्मा होता है, और दूसरा आपका होता है यह ब्लड सेल्स या रक्त कोशिकाएं। तो ब्लड सेल्स या रक्त कोशिकाएं होती हैं, ये फर्दर तीन प्रकार की होंगी, जिसमें आपको पता होगा कि यहाँ पे ये तीन प्रकार की होंगी, जिसमें कि ये होता है आरबीसी, दूसरा होता है डब्ल्यूबीसी और तीसरा होता है कि यहाँ पे प्लेटलेट, ठीक है। ये तीन चीजें होती हैं, आप सभी को पता होगा। तो ये जो होता है यहाँ पे अगर हीमोग्लोबिन ही नहीं बना, हीमोग्लोबिन ही नहीं बना तो हीमोग्लोबिन जो होता है रक्त के, रक्त के लाल रंग के लिए क्या है, रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। और ये हीमोग्लोबिन का बेसिकली काम क्या होता है, हीमोग्लोबिन जिसे एचबी कहते हैं, ऑक्सीजन के साथ ऑक्सीजन का परिवहन में ट्रांसपोर्टेशन ऑफ ऑक्सीजन मदद करता है। ये, ये हीमोग्लोबिन आपके कार्बन डाइऑक्साइड के ट्रांसपोर्टेशन में मदद करता है। Haemoglobin plus oxygen equal to oxy haemoglobin और haemoglobin plus carbon dioxide equal to carb amino haemoglobin बनता है। और अगर कार्बन मोनोऑक्साइड गलती से आपके बॉडी में चला गया तो एक डेंजरस कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है, ठीक है। तो बस याद रखना कि यहाँ पे थैलीसीमिया जो केस आ रहा है तो वहां पे हीमोग्लोबिन ही नहीं बन पाता, तो यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की बात तो दूर है। अब यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा तो आप जीवित कैसे रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे थैलीसीमिया को थोड़ा समझ जाइएगा। मैंने कहा था कि माता और पिता, जैसे कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ले लो माता और पिता, तो यहाँ पे इधर ले लो केस जो है ये फादर है और यहाँ पे ले लो ये मदर है, ठीक है। दोनों क्या है आपके थैलीसीमिया के वाहक हैं, जिसमें कि आर जो है, स्मॉल are जो है थैलीसीमिया का वाहक है, और यहाँ पे देखते हैं ये भी, तो दोनों में देख रहे हैं कि ये पता है ये प्रभावी और ये अप्रभावी होता है, है ना। ये क्या होता है आपका डोमिनेंट और ये क्या है, ये डोमिनेंट होता है और ये क्या है, रिसेसिव होता है। तो यहाँ पे जो डोमिनेंट होता है वही गुण दिखता है अगली पीढ़ी में, ठीक है, अगली पीढ़ी में वही दिखेगा। तो दोनों ही क्या है यहाँ पे माइनर है, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये क्या है आपका, ये क्या है, अप्रभावी है, इधर भी अप्रभावी है, ठीक है, डोमिनेंट और यहाँ पे रिसेसिव, तो रिसेसिव स्मॉल आर है। तो आप केस देखो, दोनों में अगर क्रॉस कराया जाए तो संतानों में थैलीसीमिया होने के चांसेस कैसे बनते हैं। देखो टोटल चार केस बनेगा, चार केस में क्या देखते हैं, एक केस ऐसा बनेगा जिसमें कि थैलीसीमिया हो जाएगा। तो ये थैलीसीमिया के प्रति अवेयरनेस क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सब जो है उसी, उसी फेज से गुजरने वाले हैं फ्यूचर में। क्यों गुजरेंगे कि जब हम देखेंगे कि यहाँ पे जब आप देखते हैं इस केस को, तो उसके बाद मैं आगे पार्ट बताने वाला हूँ जिसमें कि देखिए कि अगर दोनों में क्रॉस कराया जाए तो क्रॉस कराया जाए तो क्या होगा, यहाँ पे आर का, कैपिटल आर का इन दोनों के साथ क्रॉस कराइएगा तो इसका इसके साथ क्रॉस कराएंगे तो आर आर केस बनेगा, कैपिटल आर का फिर स्मॉल are के साथ करेंगे तो दूसरा केस बनेगा आर और आर बनेगा, फिर ये छोटे के साथ इन दोनों का क्रॉस कराओ तो तीसरा केस बनेगा आर और फिर कैपिटल आर, और चौथा केस स्मॉल are और स्मॉल are. तो यहाँ पे देख रहे हैं कौन सा केस है, ये तीनों केस में आप देख रहे हैं, तीनों केस में देख रहे हैं कि ये जो है डोमिनेंट है, कैपिटल आर जो है डोमिनेंट है यानी कि प्रभावी है, तो यहाँ थैलीसीमिया नहीं जाएगा। लेकिन एक केस ऐसा बनेगा जिसमें थैलीसीमिया हो रहा है। तो मैंने कहा था चार केस में एक केस जो है थैलीसीमिया का जो होता है संतान में होने के चांसेस बनते हैं। तो आजकल क्या है, मॉडर्न जो है टेक्नोलॉजी जो आ गई है, इसमें क्या होता है, गर्भवती माताओं के तीन से चार मंथ जब भी होते हैं तो उस समय क्या होता है, ये टेस्ट वगैरह कर दिया जाता है, क्योंकि अगली पीढ़ी में जब वो संतान पैदा होगी उसके बजाय कि डॉक्टर सलाह देते हैं कि अबॉर्ट कराने का, गर्भपात, गर्भपात कराने का, ताकि आपको फ्यूचर में उस संतान को भी प्रॉब्लम ना हो और आप गर्भवती, वो जो माता पिता है उनको भी प्रॉब्लम ना हो। बस इतना बस याद रखें, थैलीसीमिया जो केस होता है इसमें देखते हैं कि दोनों अगर माइनर हो तो अगली पीढ़ी में चार में से एक केस बनता है कि वह क्या होगा, बेसिकली वो थैलीसीमिया का पेशेंट बन सकता है उसकी संतान में। ठीक है, अब ये बातें आपको याद रखनी थी, that's it, इतना ही बस याद रखें। अब यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, तो दूसरा इंपॉर्टेंट आज के सेशन का सबसे इंपॉर्टेंट कंटेंट है ये, ये है आपका मिशन वीनस। वीनस मिशन ये है आपका इसरो के द्वारा, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। आपको देखते हैं यहाँ पे भारत जो है अंतरिक्ष के सेक्टर में, अंतरिक्ष के क्षेत्र में पहली बार जो है शुक्रयान, ठीक है, शुक्र ग्रह पर जो है अपना जो है मिशन लॉन्च करने वाला है। कब लॉन्च करने वाला है? दिसंबर 2024 में। जैसे कि हम देखते हैं चंद्रयान, मंगलयान, उसी प्रकार ये है शुक्रयान, ठीक है। उसके बाद बुधयान भी होने वाला है फ्यूचर में, और भी दूसरे आदित्य एल वन वगैरह भी होने वाले हैं, ठीक है, गगनयान भी होने वाला है। तो ये शुक्रयान का जो है यहाँ पे फाइनल जो ऑफिशियल डेट है ये देख रहे हैं इसरो चेयरमैन एस सोमनाथ साहब, ठीक है, एस सोमनाथ फुल फॉर्म आप जानते हैं, तो जल्दी कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए इसरो के चेयरमैन कौन से नंबर के हैं।
और इनका फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। तो मैं ही बता देता हूं, श्रीधर पनिकर आपके सोमनाथ, श्रीधर पनिकर सोमनाथ, ठीक है, जो आपको यहाँ पे इसरो के जो दसवें नंबर के चेयरमैन हैं, ठीक है, दसवें नंबर के चेयरमैन हैं। और इसरो का भारत के विकास में सबसे स्वर्णिम इतिहास रहा है, सबसे स्वर्णिम यात्रा रही है। इसलिए इसरो को पूरे गर्व के साथ आप कह सकते हैं क्योंकि पूरी दुनिया में सक्सेस का डंका बजाने वाला जो है एक बड़ी स्पेस एजेंसी है, जिसकी एक्यूरेसी इतनी हाई है कि पूरी दुनिया इसका जो है आ, सीधा सीधा क्या है इसको सैल्यूट करती है। इसलिए हम बहुत सारे कंट्री के इसके सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसका उद्देश्य क्या है, फिर कुछ मैं स्टैटिक पार्ट भी बताऊंगा। हम यहाँ पे शुक्र ग्रह, शुक्र ग्रह को क्या कहा जाता है, ठीक है, पृथ्वी का सिस्टर कहा जाता है, अर्थ का सिस्टर कहा जाता है, पृथ्वी की बहन कहा जाता है, क्योंकि उसका जो है घनत्व, उसका आकार वगैरह सब चीज जो है सिमिलर है, ठीक है। तो देखते हैं कि यहाँ पे इसके रिलेटेड क्यों ये, ये मिशन को लॉन्च किया जा रहा है। तो ये मिशन को लॉन्च करने का जो उद्देश्य है, सबसे पहले देखेंगे शुक्र की सतह के नीचे हम उसका जो वातावरण और उसमें जितने भी प्रकार के इंपॉर्टेंट रहस्य हैं वो सब का हम अध्ययन करेंगे। और याद रखेंगे हम ऑर्बिटर छोड़ेंगे, बिल्कुल इसकी सतह पर लैंड नहीं करने वाले, हम उसके चारों चक्कर लगाएंगे। और चक्कर लगाने के बावजूद हम क्या करेंगे, चूंकि उसमें हाई रिजोल्यूशन वाले ऐसे कैमरा और रडार लगे होते हैं जो उसकी सतह का ही अध्ययन कर लेंगे, सतह पर उतरने के बिना, ठीक है, बिना सतह पर उतर के हम उसकी सतह के सभी चीज़ों का हम अध्ययन कर लेंगे, क्योंकि हम यहाँ पे रडार यूज करने वाले हैं। कौन सा रडार, ठीक है, high resolution synthetic aperture radar. Radar क्या काम करता है? राडार काम करता है कि जैसे ये पृथ्वी है, ऊपर से यहाँ पे देखते हैं कि सनलाइट पड़ती है, पड़ने के बाद रिफ्लेक्ट होती है, तो ये जो है इमेजिंग करता है, ये रेडियो वेव का यूज करता है, ठीक है। रडार क्या करता है? रेडियो वेव का यूज करता है। दो सिस्टर हैं, आपको पता होगा, ठीक है, रडार और सोनार। सोनार जो होते हैं आपके समुद्र की गहराई में यूज किया जाता है, गहरे समुद्र में किसी चीज़ को जो है कम्युनिकेट करने के लिए या उसका पता लगाने के लिए किया जाता है। और रडार जो होता है आपकी हवा में, that is आ, आ जो है आपके रेडियो वेव का यूज किया जाता है। एनीवेज, तो यहाँ पे देखेंगे, पहला देख रहे हैं कि उसके वातावरण में, उसके वातावरण में क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड है, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड है मतलब एस ओ टू है, एस टू है, मतलब सल्फर डाइऑक्साइड होगा। और वहां पे क्या देखेंगे, वहां पे S two S O four बन जाता है, ठीक है। S two S O four होगा मतलब वहां पे कुछ कहीं ना कहीं मात्रा में वाटर वेपर भी हो सकता है, ठीक है। तो कुल मिला के सल्फ्यूरिक एसिड जो है वहां पे उसका जो है क्लाउड है उसके चारों तरफ। दूसरी बड़ी बात क्या है, इसके चारों तरफ देखते हैं कार्बन डाइऑक्साइड है। तो कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है, ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है, जो पृथ्वी के टेम्परेचर को बढ़ाने में जैसे हेल्प कर रहा है, वैसे ही देखते हैं कि यहाँ पे शुक्र का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, करीब 400-500 डिग्री सेल्सियस है, जो बिल्कुल भी फेवरेबल कंडीशन नहीं है किसी भी वहाँ पे किसी प्रकार के लाइफ होने की, ठीक है। लेकिन फिर भी वहाँ पे देख रहे हैं कि ऐसी वहाँ पे दुर्दशा क्यों हुई, क्यों इतना हाई टेम्परेचर है, ठीक है, वो सभी बातों का अध्ययन करेंगे। और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड के कारण जो है एक्सेस वहाँ पे ग्लो जो है आपका कह सकते हैं ग्रीन हाउस गैस का जो प्रभाव दिख रहा है, जिसके कारण उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। तो क्या भविष्य में पृथ्वी की भी ऐसी दुर्दशा हो सकती है अगर ग्रीन हाउस गैस बढ़ जाए तो? तो उन सभी बातों का भी अध्ययन करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखते हैं क्या है कि उसमें जो एक्टिव वॉल्केनोस हैं, सक्रिय ज्वालामुखी हैं, हॉटस्पॉट हैं, लावा प्रवाह आदि का जो है उन सभी का जो है अध्ययन करेंगे। एक वर्ड आ रहा है यहाँ पे स्ट्रैटिग्राफी, जो उसकी सतह चट्टान वगैरह का जो अध्ययन करते हैं ना, उसे हम कहते हैं कि स्ट्रैटिग्राफी, ठीक है, जो आपके ज्योग्राफी में पढ़ते होगे आप लोग, ठीक। तो वहां पे वो देखेंगे वायुमंडल की संरचना वगैरह जो है सब चीज का वहां पे अध्ययन करेंगे। कुल मिला के ये कह सकते हैं कि कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव के साथ, कुछ टेस्ट के साथ, जिसमें कि हम शुक्र की सतह का हम क्या करेंगे वहां पे अध्ययन करेंगे, उसके क्लाउड का जो सल्फ्यूरिक एसिड का क्लाउड का अध्ययन करेंगे, क्यों टेम्परेचर इतना ज़्यादा है, कार्बन डाइऑक्साइड का क्यों इतना ज़्यादा प्रभाव है, इन सभी बातों को यहाँ पे अध्ययन करेंगे, ठीक है। बस इतना याद रखें, काफ़ी है। दो इंपॉर्टेंट चीज़ें, शुक्र मिशन, शुक्रयान का जो मिशन है, मिशन वीनस जो है वो दिसंबर 2024 में छोड़ा जाएगा, ये ऑफिशियल स्टेटमेंट है पिछले वीक का, इसलिए इसे याद रखिएगा। अब मैं चल, अब मैं बताना कोशिश करूंगा कि कुछ इंपॉर्टेंट मिशन है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिसमें कि आप देखिएगा सबसे पहले आता है मिशन गगनयान। तो गगनयान आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। गगनयान के जो है तीन बड़े लॉन्च होने वाले हैं, जिसमें हम देखते हैं जी वन, जी टू और जी थ्री, ठीक है। जी थ्री ये गगनयान मिशन में बेसिकली क्या होंगे, तीन ऐसे क्रू जाएंगे, यानी कि तीन सदस्य जो हैं यहाँ पे इस मिशन में जाने वाले हैं। और एक इसरो का जो रोबोट है, उस रोबोट का नाम है व्योम मित्र, ठीक है। ये व्योम मित्र जाने वाला है। व्योम मित्र क्या एक हाफ ह्यूमनॉइड है, यानी कि एक रोबोट है, जिसमें कि हम देखेंगे जी वन और जी टू फेस में क्या होगा, ये रोबोट को हम भेजेंगे और जी थ्री फेस में हम देखेंगे अध्ययन करने के बाद फाइनली ये तीनों सदस्यों को भेजेंगे, ठीक है। तो ये कब लॉन्च किया जाना है, गगनयान लॉन्च किया जाना है। देखेंगे अगर हम अभी लेटेस्ट डेटा के हिसाब से देखते हैं तो यहाँ पे एंड, एंड ऑफ 2022 या फिर हम कहेंगे स्टार्टिंग ऑफ, स्टार्टिंग ऑफ 2023, ये इसका डेट है, ठीक। जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के हिसाब से ये इसका डेट है। अब देखते क्या है कुछ और मिशन, जिसमें कि आपको पता है कि चंद्रयान 2 के बाद चंद्रयान 3, ठीक है, चंद्रयान 3 आने वाला, तो चंद्रयान 3 को छोड़ा जाएगा मिड 2022 में। और अगर मिड के बाद अगर और थोड़ा इसे क्लैरिफाई करें तो अभी जो संभावना है अगस्त 2022 में से छोड़े जाने की संभावना है, ये डेट याद रखेंगे। वैसे ही देखेंगे आपको एक पता होगा आदित्य एल वन, आदित्य एल वन जो है छोड़ा जाना है, ठीक है। ये कब छोड़ा जाएगा? थर्ड क्वार्टर ऑफ, ठीक है, थर्ड क्वार्टर ऑफ 2022, 2022 के तीसरे क्वार्टर में इसे छोड़ा जाएगा। और एक या एक और पॉइंट याद रखें कि भारत का अपना खुद का स्पेस स्टेशन वर्ष 2028 के अंत तक हमको बनाने का हमारा टारगेट था। बिकॉज ऑफ कोविड पीरियड 2 साल खराब होने के बाद जो नया अनुमानित ईयर है वो वर्ष 2030 है, ठीक है। तो वर्ष 2030 तक भारत का खुद का अपना स्पेस स्टेशन होगा अंतरिक्ष में, ठीक है। ये बातें आप याद रखनी है, ठीक। अब इसरो का चेयरमैन है एस सोमनाथ साहब, आपने लिखा, आपने पढ़ा। अब इससे रिलेटेड कुछ और पॉइंट भी आपको याद रखना है। और ये स्लाइड देखिएगा आप, स्लाइड ऑफ द डे है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आज के सेशन का, जिसमें कि आप देखते हैं कि भारत में इसरो के चेयरमैन अब तक कौन-कौन रह चुके हैं। ये क्यों इंपॉर्टेंट है सबसे पहले ये समझिए। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि भारत का अगर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट देखते हैं, भारत में प्रौद्योगिकी के विकास को देखते हैं, तो ये तीन महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी जो भारत में, भारत के विकास में सबसे ज़्यादा योगदान दिया है, तो पहला है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, दूसरा है हम देखते हैं स्पेस टेक्नोलॉजी, और तीसरा देखते हैं डिफेंस टेक्नोलॉजी, जिसमें कि हमको हालांकि डिफेंस के बहुत सारे इक्विपमेंट हम इंपोर्ट किए हुए हैं, लेकिन अल्टीमेटली हम देखते हैं कि तीनों के जो बड़े-बड़े जो इसके इंस्टीट्यूशंस हैं, जिसमें कि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, दूसरा आप देखते हैं दैट इज स्पेस सेक्टर में Indian space research organisation ISRO, और तीसरा आप देखते हैं यहाँ पे DRDO defence research and development organisation. ये तीनों का भारत के विकास में बहुत बड़ा योगदान है। अब लेटेस्ट फेज में अगर देखते हैं तो बाकी और भी चीजें इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं हम क्या है अब यहाँ इसरो के चेयरमैन को। इसरो के चेयरमैन के सिर्फ नाम याद रखें, इतना काफी है, ठीक है। बड़े-बड़े जो अचीवमेंट है किनके कार्यकाल में हुआ था ये भी पूछा जा सकता है। तो देखिए भारत का जो है, भारत में इसरो का फाउंडेशन हुआ था, कब हुआ था? 15 अगस्त 1969 को। तो 1969 को जब भारत में हम इसरो का फाउंडेशन देखते हैं तो उसके पहले जो हुआ था वर्ष उन्नीस सौ बासठ में एक कमेटी बनी थी, भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति, और उसके चेयरमैन जो है यहाँ पे विक्रम साराभाई थे। और उसके बाद इसरो का फाउंडेशन हो भी गया तो उसके बाद पहले चेयरमैन ये हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई, जिनको फादर ऑफ स्पेस जो है टेक्नोलॉजी कहा जाता है। ये इनका टेन्योर था तिरसठ से बहत्तर तक। फिर देखिए एम जी के मेनन साहब आए, वो बहत्तर से लेके 1972 तक आए। इसके बाद देखते हैं सतीश धवन साहब, जो सबसे लंबे समय तक के हैं इसरो के चेयरमैन रहे 1972 से लेके 1984 तक, ठीक। तो ये भी बहुत बड़ा योगदान है सतीश धवन को समर्पित करते हुए। जो हमारा जो रॉकेट लॉन्च करते हैं ना श्रीहरिकोटा से, उसको उनका नाम देते हुए समर्पित करते हुए एस डी एस सी सार कहा जाता है।
श्रीहरिकोटा, ठीक है, Satish Dhawan space centre Sriharikota high altitude range, S D S C SAR, नहीं समझ आया, S D S C, Shri Satish Dhawan space centre S H A R, ठीक है, श्रीहरिकोटा हाई एल्टीट्यूड रेंज, ठीक, ये है उनका जो है उनको समर्पित करते हुए ये जो है नाम दिया गया है। इसके बाद देखते हैं प्रोफेसर यू आर राव, ठीक है, यू आर राव साहब यहाँ पे हैं। उसके बाद के कस्तूरी रंगन साहब उन्नीस सौ चौरानवे से दो हज़ार तीन। उसके बाद जी माधवन नायर साहब, जी माधवन नायर साहब के समय जो है चंद्रयान फर्स्ट हुआ था, ठीक है। उसके बाद देखते हैं डॉक्टर के राधाकृष्णन साहब के समय जो है मंगलयान हुआ था, ठीक है। उसके बाद देखते क्या है यहाँ पे आ, शैलेंद्र नायक, शैलेंद्र नायक जो है वो कार्यवाहक थे, इसलिए सबसे कम समय के लिए इनको चुना गया था यहाँ पे जनवरी दो हज़ार पंद्रह से लेके आपके जनवरी दो हज़ार पंद्रह, पंद्रह जनवरी तक, ठीक है। उसके बाद डॉक्टर, अ, जो है एस किरण कुमार पंद्रह से लेके अट्ठारह तक। उसके बाद के सिवन साहब यहाँ पे देख रहे हैं, तो के सिवन साहब जो है पंद्रह जनवरी दो हज़ार अट्ठारह से लेके बाईस जनवरी दो हज़ार बाईस तक। और उसके बाद देखते हैं कि जो जनवरी दो हज़ार बाईस के बाद से उसके बाद सीधा आए हुए हैं यहाँ पे एस सोमनाथ साहब, ये हैं, और ये इनका जो है ये भी बहुत फिनोमिनल, बहुत रेनाउंड जो है रॉकेट साइंटिस्ट है एस सोमनाथ साहब, ठीक है, श्रीधर पणिकर सोमनाथ, ठीक है, ये दसवें नंबर के ये क्या चेयरमैन है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि चार चार आठ और आठ दो दस, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार आप देखेंगे दसवें नंबर के चेयरमैन हैं। यहाँ पे शैलेंद्र नायक साहब जो हैं, जो कार्यवाहक थे, उनको यहाँ पे गिना नहीं गया है, बस इतना आप याद रखें, ठीक है। तो इतना काफी है इस इसरो से रिलेटेड आज के स्टैटिक कंटेंट में। इसके बाद देखते हैं शुक्र ग्रह से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो शुक्र ग्रह को बारे में कुछ important point basically simple simple जान लीजिए। आपको पता है कि बुध सूर्य से अगर इसका जो है डिस्टेंस देखते हैं, इसका डिस्टेंस देखते हैं तो इस इमेज को देखिए, ठीक है, ये आपका सन है। सन के बाद देखते हैं बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि और यूरेनस, नेपच्यून। प्लूटो को जो है ग्रह नहीं माना जाता है, ठीक है। क्यों नहीं माना जाता है? क्योंकि उसका खुद का ऑर्बिट नहीं है, ठीक है। और वो क्या है, सीधा सीधा आपके नेपच्यून के भी उसके आप लाइक उसके ऑर्बिटर में भी प्रवेश कर लेता है, ठीक है। उसलिए क्या है, अब ग्रह बदल गया पार्ट, ग्रह हुए आठ, ये आपने एग्जाम में पढ़ा होगा या आपके किसी किताबों में पढ़, पढ़े होंगे आप, ठीक है। तो बस इतना याद रखें कि टोटल जो है यहाँ पे जितने भी प्लैनेट हैं, प्लैनेट में हमारा ये जो है पृथ्वी है, पृथ्वी है, उसके बाद देखते हैं इधर जो है वीनस है। तो ये जो देख रहे हैं इसका जो शेप है, इसका जो शेप है, इसका जो डेंसिटी है, आकार है, लगभग सेम है, इसलिए इसकी पृथ्वी की बहन कहा जाता है। और ये रेड कलर एक्चुअल में इसका होना चाहिए क्योंकि लाल ग्रह ये है, ठीक है। तो मार्स को लाल ग्रह या रेड प्लेनेट कहा जाता है, ठीक है। बस यहाँ पे याद रखें इसे। अब इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट आप याद रखें कि जब जनरली देखते हैं पृथ्वी का जो है घूर्णन कैसे होता है। पृथ्वी का घूर्णन जो होता है पश्चिम से पूर्व की ओर होता है, ठीक है, पश्चिम से पूर्व की होता है। डब्ल्यू ई से याद रखें, वी से याद रखें, कैसे याद रखेंगे, पश्चिम से पूर्व की ओर, ठीक है। और ये क्या होता है बेसिकली कैसे घूमता है, आप देखते हैं जैसे कि ये होता है आपका क्लॉकवाइज और ये होता है एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज कौन घूमेगा? यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज पृथ्वी घूमता है, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज कौन घूमता है? पृथ्वी। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक है आपका वीनस, ठीक है, ये सीधा क्या घूमता है? क्लॉकवाइज घूमता है। एक और ऐसा प्लेनेट है जो क्लॉकवाइज घूमता है, उसका नाम बता सकते हैं आप? तो उसका नाम है आपका यूरेनस, ठीक है। तो ये भी क्या है आपका क्लॉकवाइज घूमता है, ठीक है। ये बातें आपको याद रखनी है। अब यहाँ पे इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट आप देखते हैं कि जब आप आसमान में सुबह और शाम देखेंगे तो वो पूर्व की ओर सुबह और पश्चिम की ओर शाम को, ये क्या है, शुक्र ग्रह आपके पृथ्वी से दिख जाता है, ठीक है। तो एकमात्र ऐसा ग्रह है जो पृथ्वी से क्या है, सीधा सीधा दिख जाता है, चमकीला ग्रह भी हम उसे कहते हैं। उसे कहते हैं सुबह का तारा भी कहते हैं और सांझ का तारा भी कहते हैं, भोर का तारा भी कहते हैं और सांझ का तारा भी कहते हैं। मॉर्निंग में भी दिखेगा, मॉर्निंग में पूर्व की ओर दिखेगा और इवनिंग में पश्चिम की ओर दिखेगा, ठीक है। बस इतना इसमें याद रख लें। बाकी पॉइंट आपको यहाँ पे ये जो देख रहे हैं ये जो है एक्स्ट्रा पार्ट है, इसको आपको यहाँ पे फिलहाल नोट करने की जरूरत नहीं है, जिसमें कि आप देखेंगे बहुत सारे और भी पॉइंट्स हैं। अगर आपको इसको पढ़ना है तो यहाँ पे मैं इसे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं हम, आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे कुछ और महत्वपूर्ण बातों की ओर, जिसमें कि यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज के सेशन का, वो है कि 10 गीगावाट सौर क्षमता को पार करने वाला यहाँ पे देखते हैं भारत का पहला राज्य बन गया है। कौन सा? राजस्थान। राजस्थान देश का पहला राज्य बना हुआ है। आपको पता है कि यहाँ पे भारत का जो है लक्ष्य है, भारत का लक्ष्य क्या है यहाँ पे, भारत का लक्ष्य 2030 तक हम देखते हैं 500 गीगावाट लक्ष्य है। किसका लक्ष्य है? रिन्यूएबल एनर्जी का, अक्षय ऊर्जा का, जिसमें कि अक्षय ऊर्जा में कौन-कौन से आएंगे? ऐसी ऊर्जा, ऐसे रिन्यूएबल एनर्जी उसकी कहते हैं, ऐसी ऊर्जा जो क्या होते हैं, जो क्लीन एनर्जी कहलाते हैं, जो किसी प्रकार का वेस्ट नहीं छोड़ते और कभी भी समाप्त नहीं होंगे, जैसे कि विंड एनर्जी, पवन ऊर्जा, दूसरा सौर ऊर्जा है ना, यहाँ पे सोलर एनर्जी वगैरह। तो यहाँ पे भारत की कुल जो है टोटल जो है लक्ष्य रखा गया है वर्ष 2030 तक 500 गीगावाट का टारगेट रखा गया है। तो 500 गीगावाट के टारगेट में हम देखेंगे सोलर एनर्जी का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होने वाला है। तो अगर आप देखेंगे भारत की कुल क्षमता अभी करीब 55 गीगावाट के आसपास जा चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं इतने बड़े लक्ष्य को पाने के लिए, 500 गीगावाट को के लक्ष्य को पाने के लिए सभी प्रदेशों का क्या है, अपना अपना परफॉर्मेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें कि देखते हैं कि बाकी करीब 4-5 प्रदेश को छोड़ दें तो किसी भी स्टेट का परफॉर्मेंस बिल्कुल भी संतोषप्रद भी नहीं है, ठीक है। तो बस फिलहाल याद रखें राजस्थान और कुछ और प्रदेश जो हैं यहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म किए हुए हैं, जिसमें कि देखते हैं कि 10 गीगावाट का जो है संचयी सौर प्रतिष्ठान यानी कि cumulative large scale solar installation जो है ये पार कर चुका है। ठीक है, जिसमें कि राजस्थान की कुल विद्युत क्षमता अगर देखा जाए तो वो है 32.5 गीगावाट। अब ये जो क्षमता है इसमें कंट्रीब्यूशन देखिए, रिन्यूएबल एनर्जी का 55%, ये बहुत अच्छी बात है कि टोटल एनर्जी का जो है 55% क्या है वो रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त कर रहा है। और आने वाले समय में देख रहे हैं कि 16 गीगावाट का और जो है परियोजना जो है निर्माणाधीन है, तो आने वाले समय में राजस्थान जो है बहुत आगे निकलने वाला है रिन्यूएबल एनर्जी में। ठीक है, और जैसे कि देखते हैं यहाँ पे थर्मल एनर्जी यानी कि यहाँ पे जो कोयले से प्राप्त होने वाली जो ऊर्जा है उसका परसेंटेज 43% है। और अभी बहुत सारे स्टेट जो हैं कोयले की क्राइसिस से गुजर रहे हैं, तो अगर ये एनर्जी के सेक्टर में जो आत्मनिर्भर होना है तो रिन्यूएबल एनर्जी को जो है अपनाना चाहिए। वो क्या है, पहला पॉइंट ये, वो कार्बन एमिशन भी नहीं करता और लंबे समय तक चलेगा, कभी खत्म भी नहीं होता। तो उस प्रदेश की खुशहाली के लिए, उन्नति के लिए ये एनर्जी बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकती है। वहाँ पे पता है रावत भाटा जो है न्यूक्लियर पावर सेक्टर भी है, पावर प्लांट भी है, इसलिए 2% वहाँ पे देखते हैं कि आपका परमाणु ऊर्जा से भी आपको एनर्जी मिलती है। ठीक है, अगर राजस्थान में देखते हैं, राजस्थान का उल्लेख मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि भारत के इस लक्ष्य को पाने के लिए सभी राज्यों पर यह दबाव है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या रिन्यूएबल एनर्जी पर ज़्यादा फोकस करिए, जो आपकी ऊर्जा जरूरतों को भी पूरा करेगा। और भारत के ये जो स्टेटमेंट है, ये हम कहाँ पे स्टेटमेंट है, यहाँ पे कौन, यहाँ पे देखते हैं कॉप, ठीक है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 26 जो ग्लासगो में हुआ था, भारत का कमिटमेंट है कि हम 500 गीगावाट 2030 तक हम अचीव करके रहेंगे। तो जब राज्यों का अपना योगदान नहीं होगा तो केंद्र का जो है कुल जो रिजल्ट है, फाइनल जो लक्ष्य है वो कम ही हो जाएगा, क्योंकि सभी प्रदेशों के योगदान के बाद ही देश आगे बढ़ेगा। ठीक है, ये बातें याद रखनी है आपको। अब उसके अलावा देखते हैं उसका खुद का उद्देश्य है वो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रखें कि भारत जो है अपना जो टारगेट रखा है इस लक्ष्य को पाना इंपॉर्टेंट है, ये बातें आपको बस याद रखनी है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं आज के सेशन का अगला पॉइंट, जिसमें कि आप देख रहे हैं कि पहले सेमिकॉन इंडिया दो हज़ार बारह बाईस का जो है सम्मेलन है। सेमिकॉन बेसिकली वर्ड आया हुआ है सेमीकंडक्टर से। सेमीकंडक्टर जो है क्यों इंपॉर्टेंट है, आज देख रहे हैं कि India is one of the largest electronic importer of the world हो गया, दुनिया के सबसे बड़े आयातकों में से एक है। किसका? इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का। आप सब जो है एक नहीं कम से कम 8 से 10 मोबाइल आप पिछले कई सालों में यूज कर चुके होंगे। ठीक है, तो कुछ जो है 5 मोबाइल, 10 मोबाइल, कोई अलग-अलग प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक, अ, जो है इक्विपमेंट्स, गैजेट्स वगैरह आप यूज़ कर रहे हैं।
ई व्हीकल्स वगैरह आ गए, ई बाइक्स आ गए, ई कार आ गए हैं, जितने भी कंप्यूटर्स देख रहे हैं, सुपर कंप्यूटर से लेके माइक्रो कंप्यूटर्स तक, जितने भी प्रकार के मेडिकल के, अ, जो है टेक्नोलॉजी बेस्ड जो है इंस्ट्रूमेंट देख रहे हैं, या फिर वेपन दे देख रहे हैं, बड़े-बड़े मिसाइल्स देख रहे हैं, जो बड़े-बड़े आप जो है लड़ाकू विमान देख रहे हैं, हर जगह क्या है सेमीकंडक्टर यूज होता है। तो ये सेमीकंडक्टर बहुत बड़ी चीज है और भारत में क्या है, सेमीकंडक्टर का ना प्रोडक्शन होता है, ना भारत में किसी प्रकार की चीजें इस प्रकार का इकोसिस्टम है। तो इसको ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने इनिशिएटिव लिया हुआ है और यहाँ पे देख रहे हैं कि इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन जो है लॉन्च किया है, आईएसएम कहते हैं, इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन। तो इसका पहला सम्मेलन हुआ है बेंगलुरु में, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, आने वाले समय में ये एग्जाम में बार-बार पूछा जाएगा, क्योंकि भारत में यहाँ पे बेसिकली सेमीकंडक्टर का जो इकोसिस्टम है उसका पारिस्थितिक तंत्र जो है निर्माण के लिए यह इनिशिएटिव लिया गया है, जिसमें कि सेमीकंडक्टर का यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग भी होना है, इलेक्ट्रॉनिक का भी, गैजेट्स का भी मैन्युफैक्चरिंग होना है, फ्यूचर में सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री यहाँ पे डेवलप होना है और हम एक ग्लोबल हब बनने के दिशा में जो अपने विजन को पूरा करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। और उस विजन को पूरा करने में सबसे बड़ा योगदान किसका रहेगा, ये इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन का होगा। मिशन वर्ड और योजना वर्ड को याद रखना, मिशन वर्ड किसी निश्चित ड्यूरेशन के लिए यूज किया जाता है, योजनाएं भले चलते रहती है लंबे समय तक, तो एक निश्चित समय तक हमको पूरा करना है। ये जो आईएसएम पहले एग्जाम में इसलिए नहीं पूछा गया है क्योंकि अभी फिलहाल लेटेस्ट में लॉन्च किया गया है, है ना, वर्ष 2021 में इसे इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन को लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? ये है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। ये बातें याद रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हमको भारत को आत्मनिर्भर बनाना है, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में, मैन्युफैक्चरिंग में, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री को स्टैब्लिश करना है। इसके लिए ये जो है इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन जो है लॉन्च किया गया था। याद रखना इसका उद्देश्य है अर्धचालक, डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग, डिजाइन इकोसिस्टम में निवेश करने वाली कंपनियों को वित्तीय सहायता प्रदान करना भी है। एक नोडल एजेंसी के तौर पे ये काम करेगा। अब ये जो सेमीकंडक्टर है, याद रखना ये एक इतना बड़ा चीज है कि आने वाले समय में वर्ल्ड वॉर का कारण बन सकता है। आप पूछेंगे क्यों या कैसे, तो आपको पता होगा चाइना की नजर ताइवान पर है और ताइवान जो है पूरी दुनिया का, पूरी दुनिया में एक चौथाई जो सप्लाई करता है सेमीकंडक्टर का, वो सबसे अग्रणी राज्य है, सबसे जो है टॉप स्टेट है। मतलब टोटल जो रिक्वायरमेंट का वन फोर्थ से भी ज्यादा अकेला सेमीकंडक्टर जो है कौन प्रोड्यूस करता है, ये ताइवान प्रोड्यूस करता है। ताइवान को कुछ अराउंड जो है चौदह देशों को ही मान्यता प्राप्त है, पूरी दुनिया उसे सब जो है मान्यता नहीं देती। तो जब चाइना उस पर अटैक करेगा तो ताइवान क्या, ताइवान अपने बचाव के लिए किसी भी प्रकार की स्ट्रैटेजी या रणनीति बनाने की उसको जरूरत होगी, तो उसने इसी सिलिकॉन को यूज किया है। कैसे यूज किया, आइए देखते हैं।
तो ये देखते हैं कि दुनिया में जो है सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए कि जो सेमीकंडक्टर से बना हुआ जो है आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट जो बनाते हैं, वो इंटीग्रेटेड सर्किट जो हर जगह यूज होते हैं, आपके phones, radio, TV, laptop, computer, हर जगह जहां पे फ्यूचर में देखेंगे कि ई व्हीकल्स वगैरह आ रहे हैं, ई कार वगैरह आ रहे हैं, सब जगह यूज यूज होता है। तो वैसे जो सेमीकंडक्टर चिप बनाने में कुछ ही देश का ही यहाँ पे मोनोपोली है या उनका ही क्या है सबसे बड़ा यहाँ पे राज है। एक है USA, Taiwan, South Korea. Even China भी डिपेंड है ताइवान पर भी सेमीकंडक्टर चिप बनाने के लिए, प्राप्त करने के लिए, जापान, नीदरलैंड और यहाँ पे जर्मनी। तो इसी दिशा में भारत भी इस लिस्ट में शामिल होना चाहता है, इसलिए क्या है यहाँ पे ये अपना इंडिया सेमीकंडक्टर मिशन को लॉन्च किया है। ये जो इंटीग्रेटेड सर्किट देख रहे हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट के कारण ही जो कंप्यूटर का बड़ा साइज था अब छोटा हो चुका है, माइक्रो कंप्यूटर हो चुका है। आप मोबाइल जो यूज कर रहे हैं जिसमें देख रहे हैं आपकी सेशन, ये भी अल्टीमेटली क्या है इसी सेमीकंडक्टर के कारण ही चल पा रहा है। सेमीकंडक्टर के बारे में बस इतना जाने कि ये हर चीज पूरा आपके का ब्रेन है, कह सकते हैं आपकी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट का ब्रेन है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ताइवान और चाइना की बात मैं कंप्लीट कर लूं पहले कि जब चाइना अटैक इस पे करने वाला है, किस पर अटैक करने वाला है, ताइवान पर। तो वहां पे ताइवान किन किन देशों को जो है आपका सेमीकंडक्टर देता है, वो खुद चाइना को भी देता है, यूएसए को भी देता है, दुनिया के अलग अलग कई देशों को देता है, भारत भी उसमें शामिल है। तो अगर यहाँ पे चाइना इस पर अटैक करेगा तो इसने यूज किया है सिलिकॉन शील्ड का। सिलिकॉन को यूज करेगा, कैसे यूज करेगा कि अगर वो युद्ध करेगा तो जो है ताइवान का जो है जो सेमीकंडक्टर जो इंडस्ट्री है तबाह हो जाएगा, तो खुद चाइना को भी नहीं मिल पाएगा आपका सेमीकंडक्टर, ताइवान का जो है दूसरे जो एक्सपोर्ट कर रहा था दूसरे कंट्री उनको भी नहीं मिल पाएगा। तो अपनी हानि को या अपने बचाव के लिए वो क्या किया है, इन देशों का भी यूज किया है। कह रहा है कि अगर मुझ पर अटैक होता है तो उस केस में जो है सभी देशों को नुकसान होगा, क्योंकि मैं सिलिकॉन सप्लाई नहीं कर पाऊंगा या सेमीकंडक्टर सप्लाई नहीं कर पाऊंगा, जो बेसिकली क्या है सिलिकॉन और जर्मेनियम वगैरह होता है जो चिप बनाने में यूज होता है। तो अटैक करेगा तो चाइना को खुद भी नहीं मिल पाएगा क्योंकि वो इंडस्ट्री तबाह हो जाएगी। दूसरा जो यूएसए जैसे बड़े जायंट जो प्लेयर्स हैं, बड़े-बड़े कंट्री हैं, वो जो है सीधा-सीधा अब वो अब उनके हाथ से चला जाएगा और ये जो ताइवान है अब चीन के अधीन हो जाएगा। और इसी कारण ताइवान को बड़े-बड़े हथियार का भी सप्लाई यूएसए के द्वारा किया गया है, ठीक है। तो ये इसका जो है करंट एंगल था, बस इतना बस याद रखें कि ये जो है आपका बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। भारत में जो है सेमीकंडक्टर की खपत अगर देखते हैं 2026 तक क्या है 80 बिलियन अमेरिकी डॉलर और 2030 तक 110 बिलियन, कितना बड़ा ग्रोथ है देखिए, को पार करने की उम्मीद है और हम और बड़े इंपोर्टर बन जाएंगे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के। लेकिन अगर मैन्युफैक्चरिंग होगी, यहाँ पे सेमीकंडक्टर वगैरह बनेगा तो ऑब्वियसली ये इंपोर्ट हमारा कम होगा, ठीक है। बस इतना जाने इसमें, बस सेमीकंडक्टर मिशन वर्ष 2021 में चालू हुआ था और ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में, उसका ब्रेन होता है, बस इतना याद रखें।
ठीक है, अब यहाँ पे देखते हैं कि स्टेट ऑफ वर्ल्ड्स फॉरेस्ट 2020, सोफो कहते हैं, ठीक है, 2022 का जो है ये जो है लॉन्च किया गया है। जैसे आप सुनते हैं ना India state of forest report, India state of forest report, ठीक है, ये कौन लॉन्च करता है? हर दो साल में क्या कौन लॉन्च करता है? Forest survey of India launch करता है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का क्या है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? देहरादून पे है। और ये प्रति दो वर्ष में भारत में क्या है, दो वर्ष बाइनियल ईयर यानी द्विवार्षिक ईयर से ये रिपोर्ट पब्लिश करता है कि भारत में कितना फॉरेस्ट कवर है, कितना ट्री कवर है, कितना मैंग्रोव्स हैं, कितने बैम्बू हैं, है ना, ओवरऑल कितनी ग्रीनरी है, कहाँ पे कितना रिमोट सेंसिंग के पूरे डेटा को रिलीज करता है। अगर ग्लोबल लेवल पे, विश्व स्तर पे कोई डेटा जो रिलीज करता है तो वो करता है United Nation Food and Agriculture Organisation के द्वारा ये लॉन्च किया जाता है। और ये जो लॉन्च किया गया है इसमें जो है देखते हैं प्रकाशन जो होता है वो प्रति द्विवार्षिक होता है। ये भी क्या है, बाइनियल होता है, ये भी बाइनियल होता है, ठीक है। तो बस ये पॉइंट याद रखें। इससे रिलेटेड कुछ कुछ पॉइंट बस यहाँ पे समझने वाली बात है कि हम देख रहे हैं कि अभी पूरी दुनिया जब क्लाइमेट चेंज, बायोडाइवर्सिटी लॉस से गुजर रही है तो वो तीन इंपॉर्टेंट पाथवे को अपनाने के बारे में कह रहा है, ठीक है। इस रिपोर्ट को ज़्यादा डिटेल ना पढ़ेंगे, हम कुछ महत्वपूर्ण बातों को यहाँ पे कवर करेंगे कि पूरी रिपोर्ट ने ग्रीनरी को जो है सुधारने के लिए या फिर क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए क्या है, तीन महत्वपूर्ण मार्गों पर जो है चलने का सजेशन दिया है। वनों की कटाई को रोकना, वनों को बनाए रखना, ये आने वाले समय में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 2022 का ये रिपोर्ट है और 2022 मतलब अगला आएगा 2024 में, तो तब तक बहुत सारे एग्जाम में ये पॉइंट आपका टकराने वाला है, ठीक है। याद रखना, राष्ट्रीय स्तर के एग्जाम के लिहाज से सबसे इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। वनों की कटाई और रोकना और वनों को बनाए रखना, ठीक है। डिग्रेडेड लैंड यानी निम्नलिखित भूमि को बहाल करना, एग्रो फॉरेस्ट्री का जो है एक्सटेंशन करना, विस्तार करना, ठीक है। कृषि और वानिकी का एक साथ साथ वहां पे खेती होता उसे कृषि वानिकी कहते हैं। जैसे ये खेत है तो कुछ ट्री भी होंगे और ट्री के बीच बीच में यहाँ पे छोटे छोटे फसल भी होंगे। तो एग्रो और फॉरेस्ट्री, एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट्री दोनों एक साथ होगा, उसे हम कहते हैं एग्रो फॉरेस्ट्री कहते हैं। भारत सरकार भी बहुत बड़ा यहाँ पे देख रहे हैं इसको जो है प्रोत्साहित कर रही है एग्रो फॉरेस्ट्री को लेकर, ठीक है। अब तीसरा है वनों का सतत उपयोग और ग्रीन हरित मूल्य श्रृंखला, ठीक है। सतत उपयोग यानी सस्टेनेबल यूसेज की सस्टेनेबल डेवलपमेंट जब बार बार वर्ड सुनते हैं तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का सबसे बड़ा कंसेप्ट जो है सबसे पहली बार दिया गया था ब्रंटलैंड रिपोर्ट में, ठीक है। आपको एग्जाम में पूछा जाता है, first time sustainable development concept is given by जो है कौन से रिपोर्ट में दिया गया था, ब्रंटलैंड रिपोर्ट में दिया गया था। इसके बाद आपको पता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट की कितने सत्रह हमारे गोल्स हैं, उस सत्रह गोल्स को पाने के लिए हम जो है प्रयासरत हैं, ठीक है। इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो है एक आधिकारिक रूप से जो शुरुआत जो है भारत में पृथ्वी सम्मेलन के बाद से प्रारंभ हुआ था या विश्व स्तर पर पहली बार प्रारंभ हुआ था 1992 में, ठीक है, जिसमें कि हमको पता है कि वहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो है, जो रियो डी जेनेरो में जो सम्मेलन हुआ था, वहाँ पे हम देखते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए उसको अचीव करने के लिए, गोल्स को अचीव करने के लिए यहाँ पे आगे बात बढ़ाई गई थी, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि अभी जो है हमारे पास सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जिसे आने वाले वर्ष 2030 तक उसको अचीव करना है, ठीक है। ये बातें बस याद रखना है, है ना। इसके बारे में बहुत सारे और भी रिपोर्ट्स हो सकते हैं, बट मेरे ख्याल से ये पॉइंट इतना याद याद रखें। बाकी एडिशनल छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं कि फॉरेस्ट डिफॉरेस्टेशन होगा तो क्या नुकसान होगा, उसके बहुत बड़े नुकसान होंगे, ठीक है। पूरी दुनिया जो है इसलिए जीवित है, हम और आप इसलिए जीवित हैं क्योंकि हम इकोलॉजी की सर्विसेज को ले पा रहे हैं। तो इकोलॉजिकल सर्विस के कारण आप साग भाजी हवा पानी जो है वो सब क्या है, आपका इकोलॉजी ही तो है, इकोसिस्टम ही तो है। तो इकोसिस्टम के सर्विसेज के कारण आप और मैं जिंदा हैं या हम सब जिंदा हैं। अदरवाइज क्या है, यहाँ पे इसका डिफॉरेस्टेशन करेंगे, वनों की कटाई करेंगे तो उसका जो है लार्ज इंपैक्ट पड़ेगा, बायोडाइवर्सिटी लॉस होगा, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, है ना, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, कार्बन का एमिशन होगा, ठीक है। तो ये बहुत सारे इसके जो है नेगेटिव इंपैक्ट आ सकते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में हम इतना ही रखते हैं, जिसमें कि हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा तो कवर नहीं किए, लेकिन जो इंपॉर्टेंट था आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उन सभी पार्ट को डेफिनेटली कवर किए हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में अगले वीक में फिर कुछ Current Affairs के साथ। Thank you so much, have a nice day.